प्रेजरों जे मसीकी मैं स्टैली मैंकवान मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी गुजराती बाइबस ट्रेम आपका सागत है मेरे चैनल को आज अभी इसी वक्त आप सब्सक्राइब कर लिजे और परमेस्वर ज्यान में आप बढ़ते जाओ परमेस्वर पच्टाए क्या परमेस परमेस्वर तीन जगाँ पर पच्टाए और तीनों जगाँ पर उनके पच्टाने से क्या हुआ और उनको जो पच्टावा हुआ कि उससे क्या रिजर्ट बहार आएक और यह बात हमार ने जानना क्यों ज़रूरी है यूज जाने के लिए मेरे साथ इस वीडियो में अन्ट बने रहो जब परमिसर ने इस धर्ति को बनाया तो परमिसर ने बहुत खूबसरत बनाया परमिसर आस्मान बनाया परमिसर ने इस धर्ति के गुले को बनाया उसके उपर समूंदर बनाया अलग-अलग नदिया भेहने लग गई कई तरह की खाई तराई पहाड फल फोल जर्ने सब कुछ परमेसर ने बहुत बढ़िया बनाया कहीं पर किसी भी तरह की कोई घमिक कमिकटी नहीं और परमेसर ने यह सब कुछ किसके लिए बनाया था किसी पसू के लिए नहीं किसी पंची के लिए नहीं परमेसर ने इस सारी बाते बनाये थी अपने पुत्र मतलब की इंसान के लिए तो कि परमेसर ने इंसान को अपने जैसा बनाया था तो परमेसर ने सब कुछ बनाया इंसान के लिए और परमेसर जितना कुछ बनाया है और से बनाए लेकिन जब इंसान के बारी आई तब परमेस्व शब्दने बोली तब परमेसर ने मेहनत की मिट्टिली परसका गारा बनाया और अपने हाथों से एक आकार दिया वो भी अपने जैसा और परमेसर ने हम इंसान को अपने अपने सोरोप में अज्धा तो ये जो इनसान है कि आफ़ाय की सबसे बड़ी सृष्टी थी कि या सब से मुल्यवान या सबसे अच्छे शृष्टील वो पर में सरगी इंसान था इन्सान पहुत ही बड़ एक परमे सर्म ने कुछ परमेंस अने इंसान के वर्ष में कर गया है इस अपो तेरे वर्ष में तू संबाल इसको इसका इस्तेमाल कर लेकिन साथ-सात में परमेंसर ने एक आगया दिझी और आगया यह ठीक कि एक पेड़ शार जो एदन बाग के बीचों भी मिच लगाया है था कि और उस पिड खाना इंसान के लिए अच्छी बात नहीं थी यह उसके लिए बुरी बात थी इसलिए परमेशन बोला था कि तू इस फल को मत खाना कि तो फल इंसान को नहीं खाना था और परमेशन को बहुत उमिद थी परमेशन को बहुत आस थी कि इंसान कभी भी मेरी मर्जी के विरूत मे नहीं जाएगा तो सबस्क्राइब और सब्सक्राइब कि इतनरा एक पतनी सब कुछ तो परमेसर इतना कुछ दिया था इस कारण परमिस्रों को आस भी थी कि एंसान मेरे विरोध में कभी नहीं जाएगा लेकिन हुआ कुछ उठाक इनसान तो भी रोध में गया इन्सान ने तो उस शेतान का अमानक उसके पीछए चल पड़ा कि छिर्फ फल खाया इतना नहीं उसके बाद ने भाद में उसक्षमा माईगे ऐसा भी फल खाने के बाद आदाम और हवा ने परमिसर के उपर दोस्त लगाया कि जब परमिसर आदम को पूछा आदम कि तुने फल खाया तो आदम क्या गोला है तुने जोस्त्री दिने उसने मुझे खिलाया मद गलती तेरी थी मैं किला था क्यों मेरी पस्षमी निकाले कि यूश्त्री बनाए जयस्त्री बनाए तब कितना खुस था और अभी देखो उसे दोस्ति लगाया परमिसर के उपर तुने राइध तो बनाए उसके करण ऐसा वोड़ आजनी सो परमिसर को कितना बुरा लगए ंंदर से परमिसर के हर्दे क और उसके बाद दुनिया बढ़ती गई आदम को दो बेटे हुए एक हाबिल एक कैन और मालूम है कैन और हाबिल ने परमेसर को बेट देख लेकिन के काम बुरे थे हाबिल के अच्छे थे और हाबिल की बेट को परमेसर ने ग्रहन किया लेकिन कैन की बेट को परमेसर ने ग्रहन ने किया उसको गुस्सा आया तो परमेसर प्यार से उसको बोला कि कैन अगर तो अच्छा करें बला करें तो क्या तेरी बेट ग्रहन ने की जाएगी तो बला कर मैं तेरी बेट को भी ग्रहन करूंगा लेकर उसको तो और परमेसर कि मेरे एक बेटे ने मेरे दूसरे बेटे को मार दिया कि पर में से कितना दुख होता हुगा कि उसके बाद धर्ती और आगे बढ़ती कि लामे खाया कि उससे भी तो मर्डर कर दिया कि और वो तो बोलता है कि कि इनको मारने वाले को जितनी सजा मिलेगी उससे कई गुना ज्य अपने आपने करता है पर में सुक अबुरा लगी गए कि इसकान कहां से पहुंच गया पाप बढ़ता गए निमरोगा बाइबल में ने लिखा लेकिन इतियास ऐसा कहता है कि निम्रोग जो है न वह आस्मान में तीर मारता था और रहसा बोलता है कोने फर में सर्थ मैं पर में अगर कोई परमेशा था भाहर निखाल मैं तुस्थे भी देखनूंगा बहुत बलवान था कि शिकारी था हंटर कि परमेशा को चैलेंज करता था अभी देखो परमेशा को कैसा लगए गए उस ते लोगों को अपने पीछल अगा दिया कि मेरा का हो आमानो परमेशा का नहीं म परमेसर को कितना बुरा लगेगा दुनिया पाप में डूपती चले गए डूपती चले गए और फिर तो लोगों अपने लिए देव देवता बनाना शुरू कर दिये लोग परमेसर को भूल गए अरह अब तो सोच करते थे ने उनकी सोच में भी बुराई थी उनकी टार्म कर दोंगा मैं और परमेसर ने भूला के मैं मैं पच्छता रहा हूँ कहाउमिन इंसान को भ行了 नहीं बनाना चाहिए तक क्यों मैन फोगट में इंसनबना देन आज देखो क्या से क्या हो गया ऐसा प्रमेस्ट को हो गया और मैं एक वच्छन पढ़ना चाहता हूं जो है उत्पति का पुस्तक उसका गया शेग और वच्छन भी शेग और यहावा प्रुषी पर मनुश्य को बनाने से पच्छताया गया और वह मन में अती खेदित हुआ प परमेस्ट को दुख भी हुआ पस्ताय और मालो पस्तकर क्या किया उन्हों नो को बुला नू तु जहाज बना नापटे दिया तिन मंजिला बनाना भो बता दिया का पर खिड्की करने ओपार दिया सब कुछ बोल दिया और फिर बोलने के बाद परमेस्वास पूरी धर्ती का नाश कर दिया पस्ता क्रों बनाया में इनसान को खतम करो सबी को मार लोग और पूरी धर्ती परमेशण खतम कर देधी जिर नू और उसके तिन बेटे उनकी पत्निया अनू की पत्निया आठ लोग इंसान बचायए उसके बाद धर्ती और बढ़ने लगी इतिन परिवार से और सबीस लोग बढ़ने लगए बढ़ते बढ़ते इस्रैल प्रजा अबरहाम आ गए उसके बाद और भी बढ़े इस्रैल प्रजा मिसराइस्में गुलाम बनी वहां से प्रमेसर उनको आज़ कर रहे थे कि मदलब परमिसर का कहा हुआ सब कर रहे थे कि पुरी इज्राइल प्रचा परमिसर के कहने के नुसर जीवन जीती थी लेकिन जब इन लोगों आसपास में दिखा कि हां तो लोगों के पास राजा है और हमारे पास राजा नहीं अभी तो राजा का मतलब होता है को कुछ चलाने वालत तो इस्टा चलाने वाले परमेसर से अभो यह लोग बोलतें नहीं परामेसर नहीं सब्सक्राइब को इंसान्च इह आधे पास कम हे तो वह राजने का रजा है तो घुश hein समयल भविशक्ता थे उनको भी बात पूरी लगी लेकिन प्रमेसर नों बोला कोई बात नहीं समयल तु डर्मत मत फिकर करते मत दुख्यों इनको राजा चाहिए न में राजा दूंगा और प्रमेस ने शावल का अभीषक कर दिये और शावल को राजा बना दिया अभी शावल उस जमाने देखते थे हाईट बोरी सबसे ज्यादा थी और देखने में बहुत बहतर थे सबीस अच्चे मिश्टर इस्राल बोलो ऐसे यह शावल दिखने में थे लेकिन दिमाग में थ प्तोरी सिकमी थी कि कि उनके पिता के गदे हो गए तो पिता ने शावल को लेकर जा और टूंडे कर लेकर लिखा ठीक इमें जाता हूं तो मालूमि गदे को ढूने के चार टेट क्रोस करकर चला गया अभी घ़दे के अधने दूर जाते एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार चार राजा क्रोस करकर क्या गदे जाते हैं कि अंधिरा होता है तो अपना पाजाते हैं लेकिन यह ढूंटे दूंटे वहां चला गया कि इतना यह वहां पर जाकर उसके नोकर बोला कि कि शावल यहां पर परमेश्व का एक भई शिवक्त रहता शमूल उसके मेरे पास जाया तो सही लेकर उसको कुछ बेटतो देने पड़िए मेरे पास तो कुछ है ने ये सा के सा मालिक है ये से कैसे इसा इंसान है नोकर के पास था सूना लेकिन शावल के पास नहीं थैजा रहाँ नहीं बिटन पता हॉना चैन कहीं पर जा रहां और जाँ रहां तो मेरेपास कम से कम इतने पैसे तो होने चीह रास्ते के लिए सफर के लिए कुस्तों सब्छाँ बसके ऑला गया मतल्य दीमाग से इसंट चलता था प्रमेस्न उसको फ्रकुक्रकॉत कर दिया और अपर अपरिक करने के बाद पहुत्रात्मा दियों पहुत्रात्मा को मिला सामरति हो ग्ला लडड़ लगागा जतने लागया कि दो साल बहुत अच्छे से चला दिया उसके बाद उसको कमना गैडiblis एक बार फिलिस्तिनी लोगों के साथ लड़ाई थी कि शमुल बुला था मैं आऊंगा होंबली दूंगा उसके बाद लड़ाई के लिए जाना है कि लेकिन शावल ने होंबली खुद दे दिक अब बोले मैं भी तो परमेसरकादास हुत मैं भी तो अपेशिक हूं क्या मैं नह आ करने के लिए आ गया हुए ते और लोग मेरे से दूर हो कर होते जा रहे थे और इसनुख कर यह तो भी तो वख्ष पर नहीं हें है कि है सने बोल रहा कि मेरि कलती हो वेक है लेकिन ऐसा वोड़ा तूने गलती की तुने गलती की और शमयलों बोला कि शावल इस बात में तुने मुर्खता का काम किया और परमेशन अब अपने लिए मन पसंद एक राजा को डून लिए अब तेरा राजस्थिर नहीं रहेगा शाव को पता चले फिर भी शावल वैसे ही चले फिर परमेशने का गया और वी नास कर देख बेड़ बकरी सबीका नास कर देख शावल लड़ाय के लिए जितकर भी एक लेकर राजा को जिंदा पकड़ कर लेकर है और काफी बेड़ बकर या बेल पसु को लेकर है जो अच्छे शे पूश्ट थे कि और शमुल एक पर फिर बोला कि शावल तुने आगया है क्यों नहीं मानी का और अठीक होड़ाय कि अलफनी मैड़ाक सब्सक्रिया सिर्फय्तक मार दिया सिर्फ राजा को दी इतना पकड़ कर रहा है तो गलती नहीं है जो पसो कि आवा जा रही हो क्या है तुपनू परमेसर को भेत देने के लिए होमबली से खुश दे ओटे आ और फिर वह ऐसे ही चलते गे ऐसे ही चलते गे और फिर बाइबल में ऐसा लिखाए एक वचन पढ़ते हैं पहला शमुल 15 अध्याई उसका 35 वचन और शमुल अपने जिवन पर साउल से फिर बेटना की क्योंकि शमुल साउल के लिए विलब करता रहा और यहोवा शाउल को इस शाउल को राजा बना दिया गलती करती नहीं बनाना चाहे था इसको राजा पश्ताय परमेसर और मालू पश्ताय तो क्या हूँ उसके पाद पाइबल में लिखाए पहला शमुल उसका सुलवात याई और 14 वचन और यहोवा का आत्मा साउल पर से उठ गया और एक दूस्त पूछ से परिशान करने लगा कि दिए जब परमेसर पश्ताय शाह उसे कहा इसको राजा बना दिया तो अपना आत्मा वापस तब यहोवा ने न तो सपन के तवारा उससे उत्तर दिया और ना उरिम के तवारा और ना भविश्य वक्ताव के तवारा देखो परमेशन ने शावल के साथ बात करना ही बंद कर दिया कि परमेशन पस्ता है कहा मैं इसको राजा बना दिया कि अपना आत्मा ले लिया कि ये हो गया इतना ही परमेशन उसके साथ बाते करना ही बंद कर दिया परमेशन उसकी सहायता करना बंद कर दिया और मालू मैं अखिर में क्या हुआ एक चनल पढ़ते हैं पहला शुमल 31 वाद्याई एक से चार पलिस्ती तो इसराइल से लड़े और इसराइली पूरुष पलिस्ति सावल के पुत्र युनातान अभिनादाब और मलकिस को मार डाला और सावल के साथ खमासान युद हो रहा था और धनुर्धारियों ने उससे जा लिया और वह उनके कारण अत्यांत व्याकुल हो गया तब शावल ने अपने हथ्यार डूने वाले से कहा अपनी तलवार से लोग आकर मुझे भूक दें और मेरा ठठा करें प्रंत उसके हथ्यार डूने वाले ने अत्यंत भई खाकर ऐसा करने से इंकर किया तब शावल अपनी तलवार खड़े करकर उस पर गीर पड़ा देखो शावल को कहीं से साई था ना मिलिक शावल एक साथ में एक हजार ल भूत नहीं मिली कि खूदकूशी कर ली कि परमेसर पच्चताय थी इससे कि अपना अत्मा ले लिया कि उससे बात नहीं की और आखिर में शावल नास हो गए कि परमेसर एक बार युना भुई शक्ता को बोला युना कि तु यहां से निकल और निन्वे को जा और वहां पर जाकर लोगों को प्रचार करके 40 तिन के पस्चात में इस जगा का नास कर दूंगा अभी युना वहां पर जाना नहीं चाहते थे वह जहाज में चले गए तूफा नाया मचली आई वो सब बाते छुड़ों वो सब कहानियम को मालू में लेकिन आखिर में युना को जाना प परमेसर को मानने वाले नहीं रहते थे लेकिन फिर भी परमेसर ने युना को वहां पर बेजा और युना ने वहां पर प्रचार किया जब प्रचार किया तो मालू में सभी लोगों ने जो परमेसर के विरोधी थे जो परमेसर को नहीं मानते थे लेकिन सभी ने परमेसर के पर विश्वास करते हुए ऐसा धिंडोरा पिटवाया कि सभी लोगो पास करो पापो किक्षमा मिल जाए हमारा 40 इंके पस्चाप नास नाहो सभी लोगो पास करो यह तक कि कोई कुछ नहीं खाएगा सभी लोगों ने आटे ने जुम करना बंद कर दिया पाप कर दिया और मालुम चालीस दिन तक ना खाना खाया ना पाणी पिया गुट्णों के वल परमिसर खागे बैठे रहे ग्रलस्ट्त रहे प्रात्ना करते रहे प्रेश आप में जिए यंगे लेकिन आप हमें बचा जो सब्सक्राइब परकृब हों नवाला है तो दॉत दॉत कॉंब कोशी में लगया तें नहीं एक हो सेसलोगय तो कुछ नहीं वाइन दो परंशना साथं की बातों को माना और जब परमेसर 40-40 दिन तक परस्थिति देखी इन के वयाकुल विर्दे को देखा इनके प्रैम को देखा इनके पश्चाताब को देखा और परमिसरे इनको देखका भी पश्चता है लेकिन अब पश्चताना कुछ और था परमिसरे ऐसे पश्चता है मैंने इन लोगों का नास करना सोचा था नहीं नहीं मैंने नहीं करूँगा ऌप श्टाए और मालू है इनको न्या जीवन मिलाग कि अश्aría उनार फर्मिसा को बोला क्यों नहीं हमारत प्रमैसर को डाट लेकिन इनके बारे में परमीसर पस्टाएउ और वचन एक और उनकी जो हाने करने के ठानी थी उसको न किया परमेसर पच्टाएक उनको बचा लिया परमेसर दुन्या को देखकर पच्टाएक कहां मैंने इनको बना दिया नास कर दिया परमेसर पच्टाएक कहां मैंने शावर को राजा बना दिया उसका नाश हो गया पुद्रात्म ले लिए उसके साथ कभी बाते नहीं कि उसकी साहिता ने की और आखिर में वो मर गया यहां पर लोगों ने मन फिराया पश्चाताब किया परमेसर से प्रास्ता करने लगे तो परमेसर नास करने को सोचा था उससे पश्चताए उनका नास नहीं किया उनको बचा लिए आज ये बाते में आपको क्यों बता रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं, कि परमेसर आपसे भी पच्ता है, आपके काम कहीं ऐसे तो नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं, आप लोगों के निंदा करते हो, गलत वीडियो देखते हो, या विचार में पड़े हो, जूठ बोलते हो, लडाय कर करते हो जरता खाते हो शराप पीते हो काफी पाफ करते हो कई हैं सां समय का आप यस तो नहीं कि आपके कामोn को देख कर का हम वैंने इसको बना दिया अब तो मैं इसका नाश कर दूंग और अगर परर में सबने साट थान लिया आपके में और प्रेमस्र ने आपके के बारे में ठान कर पश्ता रहे कि कहां इसको बना दिया तो मिने प्रियों में भी केता हो आप पश्ता हो अपने मन फिर आओ तोबह करो या परने सुक जिएन समर्पित कर दो निन्य वालों की तरह उन्हें से शमा मागो वप्तिसमा लोग अपने पापो को धो दो ने जिर में आ जाओ फःद्रात्मा पालो और प्रमिसर क्या क्या कारी करना सुरू कर दो और प्रमिसर आप पस्ता हैंगे प्रमिसर पस्ता हैंगे और प्रमिसर आपका नास नहीं करेंगे लेकिन प्रमिसर आपको स्वर्ग में ले लेंगे आप क्या चाहते होगे प्रमिसर किस तरह से आपके लिए पस्ता है क्या इसे पस्ता है कहा मैं इसको बना दिया और आपका नास कर ले या इस तरह से पस्ता है नहीं यह तो मेरी रास्ते पर आगया और अब मैं इसका नाश नहीं करूँगा आप कैसा चाहते हो परमिसर का पच्टावाग इस तरह से परमिसर आपके लिए पच्टाए कि आपको जीवन दे दे वह अच्छी बात है और इसलिए मैं कहता हूँ नास तो तही है नर्ग तो त पाल पाल आपके आपके लिए खुँगा बात है नर्ग झाद को अड़न आपके बात है